कर दोस्तों कैसे हो आप का फिर स्वागत एक नई वीडियो में और मैं आसा करता हूं आप से अच्छे हो गए और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह हमने च्छत पर कुछ पौदे और कुछ फ्लॉबर्स लगा रखें बच्चोंने और अपने घर में कुछ सब्ज तो यह देखिए हमने फ्लॉबर्स उगा रखे हैं यह नौब जी के वाइट कलर्स के फ्लॉबर्स हैं और यह फथर चटा है इसको पासाण गेरी बोलते हैं जो स्टोन की प्रब्लम होती ही किड़नी स्टोन में बहुत अच्छा कार करता है और यह एलो बेरा है तो एलो बे प्रब्लॉबर्स डगे हुई है इसपर है यह और लगा रखे यह बच्चों नहीं तो अब चलिए हम अपना टेरिस दिखाते हैं आपको हाथ दोस्तों देखिए ये मैंने जो टेरिस बनाया था तो लाश्टिर इस पर हमने करेले के बीज बो दिये थे नीचे तो करेले की बेल और तोरही की बेल थी ये देखिए तोरही की बेल और ये करेले की बेली लाश्टिर करेला यह दो जा रहा है और पर से ग्रोथ सब्सक्राइबन के लिए लिए अभी नई हो यह चीज इसको रतालू बोलते हैं इसकी बेल पत्ता पान की तरह होता है और यह बेल बहुत सुन्दर लगती है तो यह भी मैंने लगा रखा है इसका जो कंड़ टाप का निकलता है वो जमीन के अंदर निकलता है मैंने ये अभी जब ये खोदा था तो करीब इस एक बेल से करीब दस किलो सब्जी निकला आई थी जमीन में और इसके साथ ही ये कुछ पौदे पामारे के होगे हैं ये आम का है ये आम बहुत अच अच्छा क्वाल्टिक है ये अच्छी निसल का है ये और ये आम खाके यहां पर इसका बीज डाल दियता जोगा आया है और ये यहां पर ये की बुट्टे का पेड मक्के का पेड़ खड़ा हुआ है इस पर जब बुट्टा लगेगा तो हम आपको भी खिलाएंगे और इस इसके जश्ट पास में ये मैंने मीठा नीम जिसे कड़ी पत्ता बोलते हैं ये भी इसको कड़ी में डालते हैं विसे इसका जो कड़ी वाली वेस्पी बनाते हैं उसमें डालते हैं ये बहुत ही सेहत के लिए अच्छा रहता है खासकर बालों के लिए जो ओयल बनाते हैं य और यह लुकी के पौदे लगा रखे हैं, यह जब ब्ड़े हो जाएंगे, सारा जब यूँ है यह पौदे लगा रखे हैं, सब जब तैयार हो के इस टेश पे जब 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 चढ़ जाएंगे, यह पौदे तो पूरा यह हरा-वरा लगेगा, अच्छा लगेगा और इसमें जब लाइस्ट येर हमने जो जो है तोरेई और करेले की सब्जी जो लगाई थी वो हमारे खुद के खाने के लिए और पडोसियों के लिए भी प्रयाप्त हो जाती ही और ये देखिए इन्होंने बच्चों ने एक ये डॉल को यहां पर खड़ा किया हुआ है डॉल का एक है इसने बैक टांग रखा है और ये गुलावांच का प오दा है और ये देखिए इसपे फ्रॉवथ आने वाकी हैं ये इदर अमने त्ल्साजी लगा रखे हैं ये अब हम आपको दिखाते हैं अब नी बार हमने जो करेले के पौदिह लगा Dartmouth का है ये लगा दिया है कात्यू के लगा दिनों की लगादी नहीं लगा पाएं तो तो रहा हम आपको दिखाते हैं दो प्रकारिकी टोगोंती है और इसमें से वाँ है अंइस की साब्जी बहुती है चीकनी दोड़े मौली तो रही होती है इसका मौसम अब भी मार्केट में यह तोरई आ रही है और यह सब्जी बहुत novic phimaya निग दूसरी तोरई यहुती है कि पॉल这ched काट के दिखाऊंगा एक एक करके और इनकी बीजों को निकाल के फिर मैं इनकी बीजों की बुबाई करूंगा ठीक है तो चड़िए दिखाते हैं सबसे पहले यह वाही तोरही में काटता हूं और यह दिखाते हैं आपको कि तोरही अंदर से फिर सारी के निकलते हैं यह निर होते हैं तो इसमें यसमें पहलों होते हैं dhul में बहुत सारे भी उख्यों होन धिम्त देखिए और छीए इसस तरीकें है इस को है यां देख अब यह दूसरी वाली तो रही जो है स्वाद में लग लग होती हैं यह थोड़ी हाड है अब आपको यह काट के दिखाएंगे अब यह देखिए यह तोरही मैं काट चुका हूं इसमें भी बहुत लंबे चोड़े-चोड़े हो लैं यह देखिए तीन-टीन होल इसमें भी है आप उसके दिखें आप इसके बीज इस्तोरही के पेच्छा थोड़े मोटे और चिकने भी यह साइनिंग है इसमें थोड़ी सी और में तो अपनी पसंद को सबीज वह है पसंद आएगा कौन सबीज बोएगा मैं ये बीज बूँगा आपको लोकना और ये मैंने ये इसमें आच्छे इच्छे बीज मैं ले लेता हूं और फिर यह यहां पर लगा दूँगा और ये जब पूरा तयार हो के जब हरा वरा हमारा टेर्स चेब हो जाएगा और इस पर ये लोकी तोरेई और ये करेले जब लगने लगेंगे फिर भी हम एक बार आपको दिखाएंगे चलिए इन बीजों को बो देते हैं हम यहाँ पर इस पर ये खुरुपी से ये थोड़ा थोड़ा मैं इस तरीके करके और ये यहाँ बीज बो देता हूँ क्या होता है जो बीज-टकल लगाते तो कभी कभी सारे बीज नहीं हो पाते हैं कुछ बीज खराब हो जाते हैं तो इसलिए मैं चार पांच बीज लगा दूँगा यहां पर और यह दो बीज यहां लगा दिये हैं कुछ बीज में एदर लगा देता हूं यह लगा रखें मैंने यह तो गाए हैं ग्रौत अच्छी लगा दिये हैं और दो बीज में यहां लगा देता हूं इस साड में आप दोस्तों मैंने अपने घर का ये तेरिस दिखाया आपको च्छत पर फ्लॉबर लगाए थे वह आपको दिखाये मैंने और अगर आपको बीडियो अच्छी लगे बीडियो पसंद आए तो अधिक सदे बीडियो को लाइक करें सेयर करें और हमें सपोर्ट जरूल करें क्यों हमारे साथ में यह बच्चे भी हैं इनको सपोर्ट करें और इस वीडियो में इतना ही और मिलेंगे अगले वीडियो में